हेलो गाइज दी श्रीकोत और गाइज आज फिर मैं आपसे बात करने वाला हूँ ओनोर की 9x के बार में और यह जो डिवाइस है ऑनोर 9x कुछी दिन पहले चाइना में लांच हो गया था और बहुत ही एग्रेसिव प्राइजिंग सेग्में में यह डिवाइस लांच हुआ थ और इस डिवाइस के साथ यसाथ अनोर 9x प्रो यह डिवाइस भी लांच हो सकता है इंडिया में अनोर टीवी के साथ ही और ओगाश्य की महिनने में यह डिवाइस लांच हो जाएगा और अभी मार्केट में बहुत भारा कॉंपिटिशन है तो अगर आप एक स्मार्पोन ल यह दिवाइस होने वाला है 1 9x कॉंसे साइट में कॉंपिटिशन को किल करने वाला है जहाँבה पर्षि answer लगा तो ठीवाइस के भारे में आज वीडियो में बात करने वाला हो तो यह यह डिवाइस होने वाला ही मरकेट में अभी के टाइम बहुत दगरा कॉंपिटिशन है उन सभी को कौन से साइड में किल करेगा वह सब पॉइंट मैं इस वीडियो में बोलने बाला हो तो सबसे पहले बात होने वाला है इस डिवाइस का एग्रेसिव प्राइजिंग तो जैसे कि चाइना में यह डिवाइस 14000 की प्राइज में लांच हुआ है वा था कुछी दिन प इस डिवाइस का स्पेसिफिकेशन के ऊपर एक वीडियो बनाया था तो अगर आप नहीं देखे तो डेस्क्रिप्शन में दे दूंग और उपर कार्ड में भी शो हो रहा है देख लेना तो नंबर वन पॉइंट के एग्रेसिव प्राइजिंग तो सेगंड पॉइंट में करना चाहूंगा इसका पर्फॉमेंस तो इसमें हमें कीरीन का 810 वाला प्रोसेसर देखने के लिए मिलने वाला है जो कि एक 7 अनुटर प्रोसेस के उपर बना हुआ है तो इसके हम बोल सकते हैं बहुत ही पावर एफिशियंट होगा और यह जो कीरीन 810 का यह प्रोसेसर है इसमें हमें dedicated NPU देखने के लिए मिलता है जो की AI प्रोसेसिंग के उपर काम करता है तो हम बोल सकते हैं कि मिड्रेंजर सीरिस में सबसे बेश्ट प्रोसेसर होने वाला है यह अभी के टाइम में जो कॉंपिटिशन है उन सभी से अच्छा ही होने बाला है और अभी मार्केट अगर रियल मी X की या फिर वीव का Z1 Pro की या फिर रेड्मी K20 की तो इन डिवाइसे में स्नापडागन 710 स्नापडागन 712 और स्नापडागन 730 देखने के लिए मिलता है तो ओवराल मैं यह बोल सकता हो कि यह जो किरीन 810 यह प्रोसेसर है यह स्नापडागन 730 से भी में जो स्मार्णा आता है इस बजट अपर भी स्मार्णा आता है इस बजटते आफ यह जो स्नापडागन 810 यह फोल सकतें स्नापडागन 710 पॉप नहीं सनापडागन 730 दो चुवराल फो बहुत उनाबयु के लिए जाएड़ी बेटर एये किरीन 810 ऑर स्नापडागन 710 से पर बना हुआ है यह तो अलग ही बात है पावर एफिशिएंट है बहुत तो अबरल आप मौल सकते हैं यह ज़्यादा पावरごल अने वाला है बहुत ही जायदा हां थे ज्याधा पवरफुल हमें ये देखने के लिए गार का 9x तो इस प्राइसिंग सेग्मिन इस दिवाइस में बहुत ही अच्छा देखने के लिए यह एक पॉइंट में एड़ करना चाहूंगा जो कि होने वाला है इस डिवाइस में भी देखने के लिए और अच्छा ही होता है और 8x का भी अच्छा ही था तो अबराल हम बोल सकते हैं यह जो डिवाइस होने वाला है इस डिवाइस के कैमेरा भी बहुत ही अच्छा ही होने वाला है और जैसे कि चाइना में बहुत सरी वीडियो अभी आउट है यूट्यूब में अब देख सकते हैं इस डिवाइस का कैमेरा है वह बाके ही बहुत ही तो अगर यह जो डिवाइस है पंदरा से लेकर 17000 की रेंज में अगर इस स्प्सिफिकेशन के साथ इस प्रोसेसर के साथ इस पर्फॉमेंस के साथ इस कैमरे के साथ लाँच होता है तो इस बजट में जो भी स्मार्टवोन है लाइक हम बोल सकते है तो अगर आप बेटर डिस्प्ले चाहते हो मोवाइल में तो आप रियल्मी एक्स या फिर रेद्मी के 20 की तरफ देख सेखते है क्योंकि उस दिपैस में हमें एमोल डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है जो बाके ही अगर आप मूवी देखते है बहुत बहुत ही ज्यादा रियल्मी के 20 और रियल्मी एक्स सेगेंड पॉइंड एट करना चाहूंगा फार्स चाहिंग तो यह जो और नाइन एक्स इसमें हमें फार्स चर्जिंग कैपसिटी भी नहीं देखने के लिए मिलता है तो इसमें फार्स चर्जिंग सपोर्ट नहीं होने वाला है तो अगर चुनतरी तो दो बहुत काती पॉछ ने नाइक की शी करें लीज गे गथा फिर मे पीमारारा ग्रिंगि के घंज करया करने की है हैं लेकिन गाए よak आप अठी पारश पा शेल्फी मिलता है तो पकरने में भी अच्छा लिए वाला है धो शी होनेगा इस तो प्रिबंग हुन अगर आप गेमिंग स्मार्फोन चाहते हो नया डिजाइन के साथ तो डिफिनेटी आप ऑनो 9x के तरफ जा सकते हो अगर आपका बचे थुरा सा कम है तो तो अभी के टाइम में हम इतना ही बोल सकते है और यही है और 9x कुछी दिन बाद ही मतब ऑगर्ष्ट की महने में यह डिवाइस हो सकता है इंडिया में और पंद्रा से लेगा 17000 की प्राइजिंग देंश में यह हमें देखने के लिए मि